नमस्कान न्यूज इंडिया में स्वागत आपका मैं आपके साथ सागर मिश्रा बड़ी कबर केव के हाइड्रोलिक प्लांट पर रूस का कबजा कीब में रूसी सेना लगतार तबाही मचा रही है केव के हाइडरोलिक प्लांट पर रूस का कबजा देखिये किस तरह से मिसाईल लगतार रूस की तरफ छोड़े जा रहे हैं रूस की तरफ से युक्रेन पर लगतार ये हमला किया जा रहा है तीसरे दन और बड़ी तबाही और ये लगतार आगे भी जारी रहेगा फ्रांस के राश्पती भी ये कह रहे है और कीप पर रूस का ये सबसे बड़ा हमला है अभी तक का रियाशी मारतों पर मिसाईले दागरा है रूसब मेली टोपोल पर भी रूस का कबजाब हो चुका है और ऐसे में जंग के तीसरे दिन रूस ने युकरेन की राजाने के पर ये हमला किया इस हमागे में कई रियाशी मारतों को नुक्सान पहुचा रूस ने कई शहरों पर भी कबजा किया है युकरेन ने 35 रूसी सेने को दो टैंक 14 विमान और 8 हेलिकॉप्टरों को मार गिराने का हाला की दावा किया है हालातों को देखती हूँ अमेरिका ने युकरेन को रूस से लड़ने के लिए 600 मिलियन डॉलर की सुरक्षा साहिता देने का एलान किया मतलब कि अमेरिका खिलाफ है इस समय रूस के खुलकर 600 मिलियन डॉलर की सुरक्षा इन हालातों से ने पटने के लिए अमेरिका दे रहा है मदद की रूप में लेकिन रूस और युकरेन की भी जगड़े की वज़ा क्या आखिर क्यों रूस युकरेन की साथ इतनी सक्ती के साथ पेशा रहा है रेपोर्ट में आप देखिया अमेरिका और नाटो देशों की तरफ से रूस पर लगे कैई प्रतेबंदों के बीच वल्दमीर पुतीन युकरेन पर अपना जंगी खेल जारी रखे हुए है युकरेन और रूस की तरफ से अलग-अलग दावे किये जा रहे है रूस का कहना है कि वो सिर्फ युकरेन के सेनेट खानों को निशाना बना रहा है जबकि युकरेन का दावा है कि आम लोग भी मारे गए है हमले की शुरुआत युकरेन के अलग-अलग हिस्सों में धमाके से हुई यूक्रेन ने दूसरे देशों के साथ साथ पीम मोदी से भी मदद मागी है अमेरिका ने रूस को चेताया है तो चीन मामले को शांती से सुलजाने की घुजारिश कर रहा है यूएन में रूस ने हमले पर अपना पक्ष रखते हुए कहा कि ये अभियान यूक्रेन के लोगों की रख्षा के लिए है जो कैई सालों से पीड़त है हमारा लक्ष यूक्रेन को नरसंगार से बचाना है जाहर है यूक्रेन और रूस के बीच बारता तनाफशीत युद्द के बाद यूरोप में सुरक्षा को लेकर सबसे बड़े संकट को चन्द दे सकता है अगर क्यों रूस के लिए यूकरेन उतना खास है जिसे पुदीन किसी भी हद तक जाकर पाने की चाह रखते हैं एक नजर डालते हैं दरसल जो नीती रूस अभी अपना रहा है वो इसलिए कि वो अपने देश की सीमा के करीब एक खतरनाक सेन्ने गटवंधन का प्लाटफार्म बनते देख रहा है रूस यूकरेन को नाटो सदस से बनने से रोकने की पूरी कोशिश कर रहा है ताकि उसे नाटो सदस से देशों से मिसाइल और सेनिक ना मिल सके यूकरेन रूस की पश्चिमी सीमा पर है जब उस पर दूसरे विश्वयुद्ध के दौरान पश्चिम से हमला हुआ था तब ये यूकरेन का ही इलाका था जहां से उसने अपनी सुरक्षा की थी वहां से रूस की राजधानी मॉसको एक हजार छेसो किलो मिटर दूर है अगर यूकरेन नाटो के हातों में चला जाता है तो मॉसको महज 640 किलो मिटर दूर ही रह जाएगा इसलिए यूकरेन वो सिक्क्यूरिटी जोन है जिसे रूस हर खाल में अपने पास रखना चाता है इसके अलावा रूस यूकरेन को दूसरे देश की नजर से नहीं देखता रूस यूकरेन को अपना दिल मानता है यूक्रेन को लेकर रूस का एक बहुत ही शक्तिशाली नजरिया है जो उसकी मूल पहचान में बसा है जब यूक्रेन एक देश के रूप में खुद की पहचान रूस के विरोधी के रूप में करता है तो रूस में बहुत तीबर भावनाएं पैदा होती है रूस में इसे लेकर बहुत गुसा और निराशा होती है ठीक वैसे ही जैसे एक भाई के विश्वासखाद करने से पैदा होती है मतलब साफ है कि यूकरेन और रूस के बीश तनाव की वज़ा सांस्कृतिक और एतियासिक संबंधों की वो डोर है जिसे रूस हर कीमत पर बनाए रखना चाहता है रूस में ये धारणा है कि वो दुश्मन देशों के एक गटबंदन से घिरा है जो इस महाशक्ती के लिए चिंता का सबब है क्रिमिया को कबजे में लेने के बाद से ही ये विचार पश्चिम की फिजाओं में तैर रहा है कि केवल यूकरेन नहीं है जो रूस में लोटेगा पोलेंड, बुलगेरिया और हंगरी भी इस लिस्ट में शामिल हैं जो कभी सोवियत संग का हिस्सा हुआ करते थे साल 1991 में सोवियत संग के विगटन के बाद यूकरेन को आजादी मिली थी यूकरेन यूरोप का दूसरा सबसे बड़ा देश है एक तरफ इस देश में बेहद उप्चाओं मैदानी इलाका है वहीं दूसरी तरफ पूर्व की तरफ इस देश में कैई बड़े उद्योग है यूकरेन के पश्चमी हिस्से का यूरोपिय पड़ोसियों खासकर पोलिंच से गहरा रिश्टा है यूकरेन के पश्चमी हिस्से में राष्टवाद की भावना मजबूत है हाला कि यूकरेन में रूसी भाशा बोलने वाले अल्ब संख्यकों की संख्या भी अच्छी खासी है इन लोगों की विक्सित पूर्वी इलाके में खासी मौजूदगी है 2014 में रूसी की ओर जुकाव रखने वाले यूकरेन के राष्टपती विक्टर यूनों को विच के खिलाफ यूकरेन की सरकार में विद्रो होने लगा था रूसी ने इस मौके का फादा उठाया और यूकरेन में मौजूद क्रिमिया को अपने कबजे में ले लिया यूकरेन में हुए आंदोलन के चलते राष्टपती विक्टर को अपना पद छोड़ना पड़ा मगर तब तक रूस क्रिमिया का अपने साथ विले कर चुका था इस घटना के बाद से ही यूकरेन पश्चमी यूरोप के साथ अपने रिष्टों को बहतर बनाने की कोशिश में जुटा है लेकिन रूस लगाता इसके खिलाफ अपनी नाराजगी जाहिर करता रहा यही वज़ा है कि यूकरेन, रूस और पश्चमी देशों की खीचातान के बीच फसा हुआ है यूरो रिपोर्ट नियू सिंद्या तो चलिए बाब को पोतिन और जलस्की के सियासी सफर के बारे में बताते हैं एक खुफिया एजेंट और दूसरा कॉमेडी किंग कैसे अपने अपने देश के राश्च्पती बने रिपोर्ट आप देखिए पचास साल पहले लेनिन क्रेंग की सरकों ने मुझे एक सबक से खाया था और वो ये कि अगर लड़ाई होनी है तो आपको पहला मुक्का मानना होगा ये बात अक्तूबर 2015 में रूस के राश्च्पती वल्दमीर पुतीन ने कही थी अब ये बात सही साबिख देए रूस ने यूटेल पर आक्रमन कर लिया ताबर तोड गोले बरसाए हालात काफी खराब है लोग भाग रही है सडकों पर गाड़ियों का रेला लगा है लेनिंगार जिसे अब सींट पीटर्सबर्ग के रूप में जाना जाता है यही पर पुतीन का जन्म हुआ था बच्पन में पुतीन के लड़ाई अपने उम्र से बड़े लड़कों से होती थी और यही बजा है कि पुतीन ने जूरो सीखा और ना केवल सीखा बलकि इसमें महारत हासिल कर ब्लैक बैल्ट भी धारण कर ली सियासत में आने से पहले वल्दमीर पुतीन ने सोवियत संग की खूपिया एजनसी केजी बी जॉइन की ऐसे में आपको पुतीन की पूरी कहानी बताते हैं शुरुआती शिक्षा के बाद पुतीन ने कानून की पढ़ाई की 1975 में USSR की खूपिया एजनसी केजी भी जॉइन की 1980 के दशक में पहली बार विदेश में तैनाथ किये गए जर्मनी के ड्रेस डेन में एजन्ट के तौर पर तैनाथ किये गए 16 साल तक जासूसी का काम करने के बाद इस्तीफा दे दिया केजी भी छोड़ने के बाद पुतीन सियासक में आ गए रूस के राश्टपती बोरिस यलिट सीन के एक करीबी बन गए यलिट सीन ने 1999 में पुतीन को प्रधान मंत्री के तौर पर नियुक्त किया यलिट सीन के स्थीफिक एबाद पुतीन कर्रेबाहक राश्टपती बने 26 दिसंबर 2000 को पुतीन ने अपना पहला राश्टपती चुनाब जीता मार्च 2004 में पुतीन दूसरी बार राश्टपती बने 2008 में पुतीन ने मदवेदेव को राश्टपती बनाया और खुद पीम बन गए क्योंकि रूस के संबिधान में लगाता दो बार राश्टपती बनने के प्रावधान है रूस के राश्टपती मदवेदेव ने संबिधान में संचोधन किया राश्टपती के कार्रेकाल को चार साल के बजाए छे साल कर दिया पीम के बाद पुतीन ने एक बार फिर राश्टपती का चुनाब लड़ा 2012 में तीसरी बार राश्टपती चुने गए 2018 से 75 फीसिदी से जादा वोट पाकर चौधी बार प्रेजिडेंट बने जुलाई 2020 में संबिधान संचोधन कर 2036 तक राश्टपती का पद अपने पास रख लिया रूस कभी अमेरिका को सीधी टक कर देता था लेकिन कुल्ड वार के बाद रूस कुछ कमजोर हो गया कुल्ड वार के बगत रूस सोवियत संग यानि यूएससार कहलाता था 1991 में यूएससार का विगटन हो गया 15 नए देश मन गए इनमें से एक यूक्रेन भी है पुतीन को ये विगटन शायद तब रास नहीं आया था यही वज़ा है कि सोवियत संग के विगटन को पुतीन कैई बार एतेहा से भूल कह चुके हैं पुतीन रूस के सोवियत संग वाले दिन को लोटाना चाहते हैं कई सालों से मिशन में जुटे हैं पुतीन 2008 में जॉर्जिया के खिलाफ युद्द छेड़ दिया दो इलाकों साउथ उसेशिया और अबखास को स्वतंतर घोशित कर रूसी सेना ये तैनाथ कर दी गई 2014 में यूकरीन के क्रिमिया पर हमला कर कबज़ा कर लिया कुछ दिन पहले यूकरीन के डोनेट्सका और लुहांस स्वतंतर पीपल रिपबलिक घोशित किये गए अब आपको बताते हैं रूस के साथ युद्द का दंच छेल रहे यूकरीन के राश्चपती वैलेडिमीर जेलिंस्की के बारे में सियास्त में आने से पहले जेलिंस्की हिट कॉमेडी के स्टार थे और उनके वीडियो ने अपने देश के लोगों में ऐसा समाबाधा कि आज वो अपने देश के पहले नागरिक बन गए जेलिंस्की का जन 25 जनवरी 1978 को यूकरीन के क्रिवी रीव में हुआ स्कूली पढ़ाई उन्होंने मंगोलिया में की कीव नैशनल एकानोमिक्स यूनिवरस्टी से लौकी डिग्री ली जेलिंस्की हिट कॉमेडी शो के स्टार एक्टर रहे 2015 में उनके शो सर्वेंट आप तपीपल में उनके करदार को बेहत पसंद किया गया इस शो के जरिये जेलिंस्की सरकार का मजाख उडाते थे यूकरीन में कापी लोग प्रिये था जेलिंस्की का शो तो यूकरीन में हालाद ऐसे हैं जो अब सम्हाले भी नहीं समलते क्योंकि वीटो पावर का जो इस्तमाल किया रूस ने ये एक लेटिन भाषा का शब्द हैं लेकिन रूस ने इसका इस्तमाल करके सारे प्रस्ताओं को रोख दिया वीटो का मतलब मेरी अनुमती नहीं है बेशक 15 देश जो यूनस्सी की बैटक में शामिल हुए उसमें से अगर 14 देश भी अगर एक साथ आ जाएं तो रूस अकेले वीटो पावर का इस्तमाल करके उस प्रस्ताओं को रोख सकता है पाँच देश है इसमें जिसका जिक्र हम कर रहे हैं जिनके पास वीटो पावर है एक है अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्राजील और चाइना अब हम चलेंगे दली से समधाता आज 10 रपियों शुक्ल जुड़ गया है जो पूरी बातचीत करेंगे पूरो राई नहीं के उनके साथ प्यूश देखें बीटो पावर लगा के रूस ने तो रोक दिया सर लेकिन उसके बाद अब क्या इस्थितियां बनती हैं क्योंकि रूस को के खिलाफ जितने प्रस्ताव आई उनको उसने रोक दिया इस्थितियां युद्ध की बनी हुई हैं लगातार युद्ध चल रहा है और नुकसान दोनों तरफ हो रहा है ऐसे में अब आगे की क्या चुकी योगस्तलाविया में आप रहे हैं योगस्तलाविया के बगल में यूकरेन है तो ऐसे में उसकी परिस्थितियां क्या हैं और कितने दिन ये चीजें और अभी खिल सकती हैं ये देखिए एक तो ये रशा आप पीछे तो जानी सकता जो उसके खिलाफ प्रस्ताव से लग गए जो भी संक्षन लंगी थी अमेरिका ने लगा जी इंग्लेंड लगा जी बड़े उड़ी कर्ट्रियां उनको भी पता है कि अब जो होना हम हमें होई गिया है तो अब बीच में छोड़ना उनके लिए उनके लिए बहुत ही इंबरस्मेंट होगा तो वो अपना काम पूरा करके ही रहेंगे जो उनने अपना इरादा पूटिन साहम ने किया है यहां एक सवाल उड़ता है कि आखिर यूक्रेन से इतना बड़ा खत्रा छोटा सा देश से यूक्रेन समझना होगा और यूक्रेन से इतना बड़ा खत्रा कैसे था रश्या को कि उसने इतनी बड़ी सैन कारवाई उसको युक्रेयन से खत्रा कुछ नहीं था ना आज भी है वो तो अपने को जिसको कहते हैं भाई मानते हैं तो तो रही है एक एक कंट्री रही है उनिस्टो सत्रा से लेकर अब तक एक ही कंट्री थी अभी बाद भी जब वो सुबिट उन्न का विवाजन वह तब या उक्रेयन हमारे भाई हैं हमारे हमें उन्से कुछ थोड़ी है वगर हमें हमें जो डर है यह प्रेसिडन्ट था शेंको अभी यह यह नेटो के मतब अमेरिका के उस और नेटो के निशन्स में लुखाव में आज़ा यह भी करिएगा हरुन जी से कि जब अमेरिका और सुरक् अगर एक बार अपना सवाल फिर से दोहराईएगा मैं यह कहना चाह रहा हूं कि जब अमेरिका और सुरक्षा परिशा से जुड़े जो सदसे हैं वो यह जानते थे कि रूस आखरी लम्हे पर बीटो पावर का इस्तिमाल करेगा इसके बावजूद आगर इस प्रस्ताओं क इस्तिमाल करके सारे प्रस्ताओं को रोक देगा तो आखिर इस प्रस्ताओं को लाया क्यों गया और इतना देर क्यों आखिर क्या बजा है इतनी देर क्यों लग रही है नहीं नहीं वो प्रस्ताओं तो अब खतामी हो गया रशने वीटो कर गया खता हो गया उसके को अमाहत भी देख सकता था वीटो, भी फाइब है, वे शायनार ने वीटो नहीं किया, खुद उसको करना पड़ा वीटो, अरे इसकी वेलू का होती है, कि दूसरा को भी वीटो करना तो उसकी वेलू जाजा होती है, इनको तो खुद ही करना पड़ा वीटो, अपने को बचाने के वह हुग गया, मोदी ने इतना कहा था तहुत है तीन वहीं तीन देपने ने अब पता लग रहा है, एक पहाथा हमारे जो स्टुरेंट्स हैं, वह हमारी नमबर वण प्रस्मिंट कहते हैं, वह है, और हमारे स्टुरेंट्स की आप भी प्रॉटक्षन देंगे, और रशान यह तो कर रहा है रशाओ इसी बात नहीं है रशान नहीं का निया आपकी इस्टूड़न पर कोई आच नहीं आ रहे जा रही है कोई इस्टूड़न जारा बॉर्डर की तरफ उसको बिल्कुल मत तंक करना है तो वो तो मुदी ने पहला पॉइंट किया था दूसरा पॉइंट मुदी ने यह का था आप जो लड़ाई चल रही इसकी इवी जट्टी रोग दिए नंबर दो पॉइंट वो नहीं माना रहा है मुदी की बात नहीं माना ना नंबर तीन पॉइंट उसने का था आप लोग ड रिष्टे और उसके बाद भी आपकी जान पर जान सबसे बहुत अच्छी तो आप लोग डिलमाटिक सुनुशन लिखा सकता है और जिसमें के रशा की को भी ध्यान रखा जाएगा अब बने आपको कल एक बहुत बड़ी बात बता जी फिर रिपीट कर रहा हूं अगर जो नेटो का इस्टिंग बौडर इस वकद जो है रशा और की जो दूरी है साड़े ज्यारा सो किलोमेटर है अगर युक्रेन बन जाता है नेटो का पार्ट प्रशार युकरेन के बीश तनाओ फूड़ी तो लगतार हम देख रहे हैं विवाद जो लगता चला जा रहा है लेकिन से बीच युश्ई रिपीच युश्गें युक्रेन के बीसतनाओ तिक बड़्य त Also लगता बढ़ता चला जा रहा ये ख़बर और भी ज़्यादा परिशान करती है कि ताइवान में चीन के नौ लड़ा को विमान देखे गए ताइवान ने पूरी सुरक्षा बढ़ा दी क्या कोई कनेक्शन है क्या इस विवाद से चाइना और ताइवान का सर एक तरफ तो रूस यूक्रेन का विवाद शुरू होता है दूसरे तरफ ताइवान में नौ से दस लड़ाकों विमान देखे गए हैं चाइना के उधर चाइना भी एक्टिव हो गया वह तो अभी बात करते हैं यह ज़िए विमान मेरे खाल है चार-पांच महिनी से दिख रहे हैं यह कोई आज की बात नहीं यह तो एक शोग की है हुनने इस दिखाने के लिए हम भी क्या है और वह थो जनवरी बी व में उड़ा रहे है यह नुबर में तो आक्टूबर से द दूसरे देशों पर उनकी सीमाओं पर भय या टेरर बनाना उस तरह का कुछ कर रहा है चाहिए? वो करी ना है तो कहता है यह हमारा हिस्सा है यह बेक वे प्रोविंस है हमारी यह जो चाहिना है। सुछ टरह जाय हैं देटर चाहिना है अम इसको वापस लेना चाहते हैं। तो उने होंग कोंग के लिए भी कहा था तो रूस के इस काम से अब चाइना जो उसका दोस्त बना हुआ है लगातार सपोर्ट कर रहा है वो भी एक्टिव होता दिखाई दे रहा है तो कही ना कहीं विश्यों में एक नए तरह का की खलबली मस्ती भी दिखाई दे रही है अब यह मेंसेज चला गया है जिसकी लाठी उसकी भैस अगर दोवारा पार स्ट्रॉंग लाठी है तेल में पेपी हुई तो तुम जोचाए कर लो यूएन फूएन कुछ नहीं है उसको उसको अगर चाइना को भी रोकने की कोशिश यूएन करता है यूएन के नागरिकों को वो कह रहे है कि आप अपने अपने हाथों में हैथियार आप लीजिए दुश्मनों का सामनाप करिये पेट्रोल बम बनाने के लिए उन्हें उतार दिया गया कि आप बम आप बनाईए ताकि दुश्मनों का सामनाप करिये क्या कुछ समधान उनके सामने है क्या क्या आगे कुछ करने का रास्ता दिखाई देता है ये भी पूछिए उनसे बिलकुल सागर देखिए जिस तरह से यूकरेन की स्थिती होई सर उसके बाद वहाँ के राष्टपती इकिम करतब विमूर टाइप इस वक्त उनकी सिचुएशन हो चुकी है वो कुछ उनको समझ नहीं आ रहा है जिनके दम पर दम भर रहे थे वो तो पीछे भाग गए उनके कंधे बंदुख रख दी गोलियां उनको दी नहीं और अब वो नागरिकों से अपील कर रहे हैं कि आप आईए यूकरेन की रक्षा के लिए खड़े होईए पेट्रोल बंबना ये ये सारी चीजें करी है तो सर ऐसे में क्या लगता है मतलब यूकरेन अब क्या स्टेप लेगा उसके पास तो कुछ बचा ही नहीं रहा है इसके बाद कुछ नहीं है अभी वो कहता है मिलिटरी टेक ओवर कर ले या कोई अपना आदमि डूंदा ओगा पूटेने किसी को जो उनका लॉलिस्ट होगा उसको उसको बिठा देगे कदी पे ठीक है मॉसकोस होकुम लेकर जो काम करेगा उनकोस के होकुम लेकर यही होगा स्टितियां है यूकरेन के राश्टपती का बार-बार कहना मैं जुकूंगा नहीं उसके कहने से क्या होता है अकेला विचारा कहां तक लड़ेगा वे टाकत की बात भी होती है एक बटे दस की बात हो रही है वो एक है वो दस लोग है कितरे कब तक तुम रोकोगे मैंने मुझे सच में बूची आज शाम तक ख़त हो जाएगा लेकि अमीड लगाई जा रही है कि आज शाम तक कुछ बड़ा हो सकता है यूकरेन को लेकर लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि ये बिबाद नाटो का जो सेंटर बन रहा था यूकरेन में और यूकरेन नाटो में सेंटर हो जाता तो निस्षित तोर पर ये दूरी 600 किलोमीटर के आसपास रह जाती और ऐसे में अमेरिका की एकसेस यूक्रेन में बहुत आराम से होती और कहीं न कहीं रूस के लिए जो यूक्रेन लगतार अपने यूरोपी देशों के साथ अपनी नजदीकियां बढ़ा रहा था रूस को ये चीज पसंद नहीं आ रही थी पिछले कई दिनों से यूक्रेन की ये भी मनशा थी कि नाटू देश में हमें भी शामल कर दिया जाया रूस ये नहीं चाहता था क्या यही दो वज़़े है कि और भी कई वज़े हैं ये भी जानने की कोशिस करिए इस विवाद के सर सबसे बड़ी बात है कि यूकरेन और रश्या के बीच में जो भी बात चला युद्ध की स्थितियां बनी युद्ध होता है इन सब के पीछे कई सवाल उड़ते हैं क्या यूरोपियन कंट्री से लगातार यूकरेन की दोस्ती बढ़ना अमेरिका के साथ दोस्ती बढ़ना यही वजह थी या वजह कुछ और ती और दो लोगों के आपसी टक्राओं में पिस गया ही अब यह हम नहीं कह सकते के दो जोनों के वेबार में आप्टर आल इस प्रेसिदेट जिलन्सकी नहीं एक्सेप्ट किया कि हम नेटो मिमबर बनेंगे मगर वो टालते रहे यह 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 इतना सोच नहीं पाया यह उन्हें बना को नहीं दिया नेटो मेंबर तेईस कंट्रीज का था उनको देर क्या लगती है बनाने में अगर इतनी जल्दी थी तो अमेरिका ने खुदी रेकोगनेशन नहीं दिया उसको अमेरिका पता था कि हम कुछ करेंगे इसको नेटो में बनाई तो रशाई में जिटली अब्जेक्ट करेगा उनको यह नहीं हुई थी कि रशा आके अक्रमन कर देगा इसके लिए यह नहीं हुई थी नेटो को वह इस उमीद में देके इसी को फुसला के हम करवा लेंगे काम असानी से गें चांब हुई और नेटो में शामिल नहीं करना था उनको केवल भाड़ा जाँस था अब फिलार तो बहलाना ही था देकी जाएगी परिस्थिती जैसी होगी वह बहलाने में यह पुट्रिन इतना श्रोंग आजिए वह बहलाने में लुए अगा उसने उसने अ तिक रुचेव ने दो सो किलिमेटरी था वाज है मेरेका से चैनेटी के अप्यूश हो एक ये विवाद अभी एक कहा तक बढ़ता है पूरे विश्वक की नजर है फ्रांस तो यह भी कह रहा है कि देश अब देखेगा पूरा विश्व अब देखेगा तीसरा विश्वक जिसकी घड़िया नजरीक आगें बहुत हो शुक्रिया प्यूश बातचीत के लिए तो तस्वीरे जो लगता है हम आपको दिखा रहे हैं युक्रेन की मनशा नाट्टू देश में शामिल होना युरोपिय देशों के साथ नज़्दीकिया बढ़ना और ये सभी बातें किस तरह से एक बड़ी बिबाद में तबदील हो गई एक लड़ाई में तबदील हो गई पूरा विश्व इस मनजर को इन तस्वीरों को बड़े करीब से देख रहा है निज इंडिया भी लगतार आपको अपडेट दे रहा है कि किस तरह से हालात है युक्रेन में किस तरह से लोग परिशान है कैसे इमारतों पर रॉकेट लाँच कर रहा है इस वक्ति रूस तो ऐसे में सब कोई अब सोच रहा है कि आखिर क्या आपको समाधान है यहाँ पर क्योंकि रूस लगतार अपने कदम बढ़ा रहा है युक्रेन को पूरी तरह से बर्बाद करना चाहता है क्योंकि युक्रेन का हट नाटो देश में शामिल होना नज्जीकियां यूरूपिय देशों के साथ बढ़ना आज उसको इस दलदल में धकिल दिया है जिससे युक्रेन निकलने की हालत में नहीं दिखाई दे रहा है युक्रेन की राश्पती ये कह रहा है अपने नागरिकों से कि आप पेट्रोल बंब बनाईए आप अपने हाथों में हतियार आप लीजिए डट कर सामना करिए लेकिन उनका ये कहना कि आखरी लंभे तक हम लड़ेंगे ये लड़ाई कहां तक जाएगी देखने वाली बात